आज के दिन मार्केट ने एक स्ट्रॉन्ग रैली दिखाई, रैली ही नहीं एक स्ट्रॉन्ग क्लोजिंग भी दी है। प्लस हमें वो आंकड़ा दिखा दिया जो आज तक इससे पहले हमने कभी नहीं देखा था। निफ्टी की अगर बात करें 17,000 का आंकड़ा टच भी किया, उसके ऊपर क्लोजिंग हुई, यानी काफ़ी स्ट्रॉन्ग क्लोजिंग इसे एज ऑफ now कह सकते हैं। वहीं अगर हम बात करें सेंसेक्स की, 57,000 प्लस की इसकी इसमें क्लोजिंग हुई है, अगेन this is good. वहीं बात करें बैंक निफ्टी, बैंक निफ्टी ज़रा सा कंपेयर करें बाकी से थोड़ा सा कम बढ़ा है, लेकिन अभी भी स्ट्रॉन्ग क्लोजिंग इसे कह सकते हैं। मिड कैप की बात करें, इसमें भी 0.62% की तेज़ी थी। जैसा संडे स्पेशल की वीडियो में हमारी बात हुई थी कि बहुत सारे इवेंट लाइंड अप है इस वीक में एंड मार्केट का रिएक्शन उनके ऊपर आएगा ही। कल भी हमने देखा था मार्केट का रिएक्शन एक पॉजिटिव था, जो जैसा हम और आपने प्रिडिक्ट किया था। और आज की अगर बात करें, आज भी फिजिकल डिफिसिट आ चुका है, उसके नंबर्स आ चुके हैं, मार्केट बंद होने के बाद आए, तो वहाँ से भी मार्केट ने उससे पहले एक अच्छी रैली हमें आज के दिन दिखा दी है। ओवरऑल आज का मार्केट काफ़ी अच्छा था, आप यहाँ देख पाएंगे। बाकी मार्केट की ब्रेथ एग्जैक्टली कैसी थी आपके सामने, जो एडवांस में थे 866 के आसपास एडवांस में थे। डिक्लाइन की बात करें 920, जिस तरह से मार्केट बढ़ा है आपने देखा, जिस तरह से इंडेक्स बढ़े हैं उस तरह से उस तरह से हमें एडीआर रेशियो नहीं दिखाई पड़ रहा है। इससे पहले जब first day mid cap bounce किए थे उस दिन अगर हम कंपेयर करें आज के एडीआर रेशियो को, ऑलमोस्ट 1400 के आसपास जो एडीआर रेशियो था ग्रीन में था, 1400 के आसपास शेयर। एंड आज आप देख सकते हो उसके बाद धीरे धीरे 1200 के आसपास आए एंड धीरे धीरे यहाँ 866 के आसपास आ चुका है। अभी भी आपसे सिर्फ ओके कह सकते हो जिस हिसाब से मार्केट बढ़ा है। कहाँ थी तेज़ी अगर उसको समझने की कोशिश करें, ऑटो में, ऑटो आज के दिन भी ग्रीन में रहा। आईटी की बात करें, कल के दिन इसमें कुछ प्रॉफिट बुकिंग थी, आज के दिन आप यहाँ देख सकते हो 1.35% इंडेक्स अप रहा। बाकी पीएसयू बैंक एंड उसके बाद फाइनेंशियल सर्विस और उसके बाद मेटल, ये कुछ ऐसे रहे जो डेढ़ डेढ़ परसेंट के आसपास तेज़ रहे। उसके बाद अगर हम बात करें रियलिटी, रियलिटी में भी तेज़ी थी। मीडिया सिर्फ एक ऐसा इंडेक्स है जहां आज के दिन प्रॉफिट बुकिंग थी, लाल निशान में बंद हुआ, ऑलमोस्ट फ्लैट हुआ है। इसके बाद जितने भी इंफ्रा की अगर हम बात करें, कमोडिटीज़ की बात करें या फिर कंजम्पशन की बात करें, सभी हमें एक परसेंट के आसपास या फिर उससे ऊपर उससे ऊपर तेज़ में बंद होते हुए दिखाई पड़ रहे हैं। इन सबके बाद अगर हम फोकस करें ग्लोबल मार्केट के ऊपर एज ऑफ now, जिस वक्त ये वीडियो बना रहे हैं, S G X Nifty again हमें 17,103 के आसपास ही दिखाई पड़ रहा है। यहाँ से अगर हम बात करें 17,150 के आसपास, यानी यहाँ से पचास पॉइंट ऊपर, इसके आसपास हमें रेजिस्टेंस दिखाई पड़ सकता है। वहीं बात करें डेक्स कैक, अगर फुटसे की बात करें, ये सभी हमें न्यूट्रल टू ग्रीन में दिखाई पड़ रहे हैं। फुटसे अभी फ्लैट है एंड बाकी आप देख सकते हो ग्रीन निशान में दिखाई पड़ रहे हैं। तो हमारे लिए इंपॉर्टेंट अब यहाँ से रहेगा, एक्सपायरी सामने आने वाली है और एक अच्छी रैली आ चुकी है, यहाँ से कुछ प्रॉफिट बुकिंग भी आ सकती है। ऑल्दो हमारे यहाँ से कुछ ऐसी बात हुई थी कल के दिन, अगर कुछ हिकअप आने होंगे तो सेकंड हाफ में आएंगे, फर्स्ट हाफ में जिस हिसाब से क्लोजिंग हुई है अच्छा मार्केट रह सकता है। अगर हम आज की क्लोजिंग को देखें, एक अच्छा क्लो, अच्छी क्लोजिंग हुई है, इसलिए हमें 150 यानी 17,150 के लेवल को ध्यान में रखना चाहिए कल के लिए, फर्स्ट हाफ के लिए। अगेन यही रूल होता है, यही रूल अप्लाई यहाँ से फिर से हो रहा है। अगर हिकअप आने होंगे तो सेकंड हाफ में ही हमें दिखाई पड़, पड़ सकता है, फर्स्ट हाफ ओके रहने की एक्सपेक्टेशन बनी हुई है।
बात करें कौन रहे निफ्टी के टॉप गेनर आज के, सबसे पहले भारती एयरटेल। भारती एयरटेल के ऊपर कल भी हमने कवर किया था, उसके ऊपर इसीलिए डिटेल वीडियो भी आ चुका था कि बाकी चीज़ें आप सभी के सामने ओपन हो जाए। और आज भी आप देख सकते हो चार परसेंट सात कल था इसमें चार परसेंट की तेज़ी और आज है सेवन परसेंट प्लस, यानी दो ही दिन में शेयर अच्छा रिटर्न हमें दे चुका है। बात करें बजाज फाइनेंस फाइव परसेंट से ऊपर positive, Eicher motor and Hindalco metal अच्छा भागा तो हमने देखा हिंडाल्को उनमें से एक है। इसके अलावा और भी भाग है, फिर चाहे हमारा और आपका फेवरेट क्यों ना हो टाटा स्टील। बात करें टॉप लूजर कौन से, Tata Motors, Nestle, IndusInd Bank and Reliance, ये रहे थे टॉप लूजर आज के। ऑल्दो रिलायंस में आज एक पॉजिटिव न्यूज़ भी थी, उसके बाद भी इसमें हाफ परसेंट की हमें गिरावट ही दिखाई पड़ रही, या फिर ये कहें वो एक, एक प्रॉफिट बुकिंग दिखाई पड़ रही है। इसके बाद अगर फोकस करें इंडिया विक्स के ऊपर, आज के दिन इसमें अच्छी खासी बढ़त देखी जा रही है, नाइन परसेंट के आसपास ये तेज़ हुआ है। ऑल्दो उसके बाद भी अभी एज ऑफ नाउ जो 14.52 है कंफर्टेबल है, तो उस लिहाज से उतनी टेंशन के बाद अभी भी नहीं है। लेकिन इसके ऊपर जिस, जिस लेवल के आसपास मार्केट ट्रैवल कर रहा है, जहां ट्रेड कर रहा है, इसके ऊपर नज़र रखना ज़रूरी है। ये हम कई दिनों से डिस्कस कर ही रहे हैं। बात करें कुछ शेयर के ऊपर जो आप सभी के साथ डिस्कस हुए थे संडे के दिन, या फिर जो रेगुलर बेसिस पे आप सभी के साथ शेयर होते हैं एक एक दो दो शेयर। यहाँ क्या बात हुई एल एन टी के ऊपर, जिस लेवल के आसपास से शेयर होता है कि अच्छा धीरे धीरे आज भी वैसा अपमूव नहीं आया, लेकिन एक अच्छा अपमूव आया है, ये आप देख सकते हो। ऐसा नहीं कि चार परसेंट भाग गया, लेकिन डाउन नहीं है एक चीज़। प्लस जहाँ इसकी क्लोजिंग हुई है इसमें अभी भी काफ़ी अच्छा पोटेंशियल आना बाकी है, इसलिए इसको सिर्फ यहाँ से अपने अपने टाइम होराइजन के हिसाब से ट्रेल करते जाएंगे एंड उसी हिसाब से प्रॉफिट बुकिंग के ऊपर भी ध्यान लगाएंगे। मार्केट को पहले देखेंगे उसके बाद शेयर को भी देखेंगे। बात करें दूसरा साइंट, ये शेयर रफली अगर जहां तक मुझे याद है तीन से चार दिन पहले या फिर लास्ट वीक ही डिस्कस हुआ था कि इसके ऊपर यहाँ से प्राइम फोकस पे ये शेयर होना चाहिए, इसमें अच्छा अपमूव आ, आ सकता है। और आज आप देख सकते हो सीधा ही बिल्कुल ऑलमोस्ट 4.2% अप अप रहा और क्लोजिंग भी स्ट्रांग हुई अपने हाई के आसपास ही है। जिस हिसाब से इसके आज का जो कैंडल कैंडल बनी है, जिस हिसाब से इसकी क्लोजिंग है, अच्छा अपमूव आने की पूरी एक्सपेक्टेशन अभी भी बनी हुई है। एक बेहतरीन यहाँ से बेहतरीन इसमें अपमूव देखा जा सकता है। इसके बाद बात करते हैं, कल ही आप सभी के साथ ये डिस्कस हुआ था जो एक शेयर हम डिस्कस करते हैं SBI Life के ऊपर, यहाँ से फोकस में हो, यहाँ से फोकस होना चाहिए। आप यहाँ देख सकते हो एक परसेंट के आसपास ये पॉजिटिव में रहा, वहीं जो क्लोजिंग है डे हाई के आसपास है। अभी भी इसमें अच्छा अपमूव आना पूरा बचा हुआ है, इसलिए शेयर हमारे फोकस पे तो हमेशा रहता है। वहीं बात करें SBIN, इसके ऊपर भी बात हुई थी जब ये शेयर ऑलमोस्ट बढ़ने के बाद 419 यानी 420 के आसपास क्लोज हुआ था कि यहाँ से शेयर जब भी डिप में मिलेगा इसको एड ऑन करने की कोशिश करेंगे। ये शेयर और भी नीचे आया था, यानी 410 के आसपास आया था, 411 के आसपास भी आया था कुछ दिनों पहले की बात करें। उसके बाद आप यहाँ देख सकते हो किस तरह से इसमें 410 से लेकर 426 का मूवमेंट आ चुका है और बहुत ज़्यादा दिन इसने लगाए भी नहीं है, इसलिए अभी भी इसमें पूरी एक्सपेक्टेशन बनी हुई है कि अच्छे ऊपर के लेवल जो है वो दिखाई पड़ सकता है, अच्छा यहाँ से गेन दे सकता है।
और बाकी ये तो अपना पुराना साथी है ही है, आप और हम जानते हैं एस बी आई कार्ड किस लेवल से आप सभी के साथ ओपनली डिस्कस हुआ था, ऑलमोस्ट 900, 900 के लेवल पे, 1000 के लेवल पे, और आप देख सकते हो 1100 के लेवल, हर लेवल पे डिस्कस होता रहा जब जब इसमें हमें अपॉर्चुनिटी दिखाई पड़ी थी। और आज के दिन देख सकते हो जिसने हाई लगाया 1160 के आसपास के, इसने हाई लगाया, क्लोजिंग हुई है 1140 के आसपास। अपने अपने टाइम होराइजन के हिसाब से आप इसे ट्रेल कर सकते हैं, प्रॉफिट बुकिंग के ऊपर ध्यान भी दे सकते हैं। बात करें कल के लिए कौन सा शेयर इंपॉर्टेंट रहेगा या फिर हमारी नज़र पर रहेगा, एमसीएक्स की बात करें, कल इसमें अच्छी तेज़ी थी, आज के बाद उस तेज़ी का ज़रा सा थोड़ा सा डाउन हुआ है, बहुत ज़्यादा टूटा नहीं है, लेकिन यहाँ से आने वाले दिनों में ये प्राइम फोकस पे हमारे डेफिनेटली रहने वाला है, क्योंकि इससे पहले मार्केट ने अच्छी रैली दिखा दी है, बाकी इंडेक्स ने रैली दिखाई। इस शेयर की अगर बात करें वैसी रैली बिल्कुल नहीं आई है, लेकिन एक बेहतरीन शेयर है, ये हम और आप जानते हैं, इसलिए इसमें मोमेंटम देखा जा सकता है कमिंग डेज में, ये प्राइम फोकस पर रहना चाहिए। आज का जो शेयर का हाई था 1552 यानी 1550 के आसपास, जैसे ये शेयर 1550 के ऊपर जाना शुरू करेगा अच्छा अपमूव आ सकता है, इसलिए इस लेवल के ऊपर आपकी नज़र होनी चाहिए। बाकी आपके साथ तो एक शेयर डिस्कस डेफिनेटली हर दिन बेसिस पे होता ही है, जो मेंबर्स हैं या फिर प्राइवेट चैनल है उन्हें वो इस चीज़ को कनेक्ट कर पा रहे होंगे। रेगुलर बेसिस पे उनके साथ कई सारे ऐसे ट्रेड शेयर हो रहे हैं जो रियल टाइम बेसिस पे जो अच्छा मोमेंटम क्विक टाइम में दिखा दे रहे हैं। अगर आप उसका पार्ट नहीं बने, आप ज्वाइन बटन भी कंसिडर कर सकते हैं या फिर प्राइवेट चैनल का भी पार्ट बन सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में आपको पूरा प्रोसेस प्लस लिंक्स मिल जाएंगे। इसके बाद अगर हम फोकस करें निफ्टी के ऊपर, निफ्टी का वनडे का चार्ट आपके सामने है। जैसे इसने 700 को ब्रेक किया है किया था और वहां से आप देख सकते हो किस तरह से बैक टू बैक तीन कैंडल जो हमें दिखाई पड़े, एक बुलिश कैंडल दिखाई पड़ रही है और आज के दिन 17,000 को भी ब्रेक कर दिया, उसके ऊपर निकल गया है। इसलिए यहाँ से मोमेंटम तो हमें एज ऑफ now strong दिखाई पड़ रहा है। ये तो इसके वनडे के। अगर हम बात करें थर्टी मिनट में क्या हुआ, जैसे ओपन हुआ था first thirty minute first thirty minute में थोड़ी सी हिकअप हमें दिखाई पड़ी थी और उसके बाद धीरे धीरे से धम संभले और उसके बाद आप देख सकते हो वन साइडेड इसमें बिल्कुल नाक की सीध में जैसे कल से शुरू हुआ था वो अप ट्रेंड बिल्कुल बना हुआ है, अभी तक वो ब्रेक हुआ ही नहीं है। अब यहाँ से 17,150 के लेवल के आसपास हमारी नज़र होनी चाहिए कि इस लेवल से निफ्टी कैसे काम करता है। क्या यहाँ से कुछ हमें प्रॉफिट बुकिंग दिखाई पड़ती है शॉर्ट रन में, इंट्राडे बेसिस पे, एक्सपायरी भी सामने है, या फिर ये फिर इसको भी ब्रेक करके निकल जाता है। जिस तरह से दो दिन से बुल रन आया हुआ है, डेफिनेटली हमें यहाँ से लगता है कि कल के दिन सेकेंड हाफ में कुछ हमें हिकअप दिखाई पड़ सकते हैं, कल से परसों तक। अगर बात करें बैंक निफ्टी की, बैंक निफ्टी का थर्टी मिनट का कैंडल आपके सामने है। आज के दिन इसमें वैसी रैली नहीं आई है जैसी रैली कल के दिन थी या फिर जैसी रैली निफ्टी में आज के दिन आई है। ये इसमें भी first first half first thirty minute में कुछ वैसा कुछ हुआ नहीं, लेकिन उसके बाद संभलने की कोशिश की, लेकिन जैसे thirty six thousand five hundred के आसपास गया वहाँ मिला इसको रजिस्टेंस और उसके बाद पूरे दिन उसी के आसपास टहलता ही रहा, कोई बड़ा अपमूव आया नहीं है यहाँ से।
इसी चीज़ को समझने की कोशिश करना वन डे के टाइम फ्रेम में। कल की एक अच्छी बुलिश कैंडल बनी थी और आज बनी बिल्कुल डोजी, और जो डोजी कहाँ से बनी है, 36,500 से इसको मिला रेजिस्टेंस। अभी भी इसमें जो, जो आउटलुक दिखाई पड़ रहा है स्ट्रॉन्ग दिखाई पड़ रहा है, इसलिए एज ऑफ नाउ तो स्ट्रॉन्ग है। अभी भी ऊपर के लेवल जो हैं, जो जैसे ये 36,500 को ब्रेक करेगा ऑलमोस्ट thirty seven thirty seven thousand तक के लेवल ओपन हो सकता है। इसलिए उनके ऊपर भी अभी हमें जो माइंड है ओपन रखना ही पड़ेगा कि ऊपर भी जा सकते हैं एज ऑफ नाउ। चलिए इस वीडियो में इतना ही, बाकी सारी डिटेल आपको मिल जाएंगे डिस्क्रिप्शन में, आप ज्वाइन बटन भी कंसिडर कर सकते हैं फॉर एक्स्ट्रा लर्निंग के लिए। Thank you so much.